बजट रजु थायाबाद केंद्रीय मंत्रियों और शांसदोय बजट अंगे प्रतिक्रिया वापियती यह आपड़ जोई लिए जड़ूर इस समय है इसमें पूरी तरह से बैया स्वस्थ हूँ इस इंट्रीम बजट के कारणी जो भी इंडिकेशन के पज़र से मिले हैं कि हमारी एकॉनमी जो आज दुनिया की टाइप फाइप कंट्रीज में है उसकी साइज बढ़कर 20-27 तक मोर दें 5 डिलियन डालर जाएगी और 30 आते-ाते मोर दें 7 डिलियन डालर तक मोर देंडियों संदान की बाद कहीं ती सिर्फ कहें नहीं उसको क्रियानियन करने के लिए आज बजट में एक लाख कोड रुपिया की एक कॉर्पस फंड की आनौन्स किया गया जो संस्ता जो निजी शेक्टर की संस्ता प्राइवेट शेक्टर या इंस्ट्यूशनल बॉडी लोन लेना च उसकी सिदा सिदा लाब भारत की नई पिढ़ी को विश्व की आवश्यक्ता को द्यान में रखते हुए तो टेक्नोजी की नई दुनिया आ रही है उसको भारत की नौजवानों में पूरी ताकत है राष्ट्य शिक्षा नितिक्रियानियन हो गिया है इनोवेशन एक जना अ मंतरी निर्मला जी को और आदने प्रदान मंतरी मोजी ची को बज़ए देता हूं इतना शानदार अंतरिम बजट जो पेश किया है आज और कोई सेक्टर छुटा नहीं है आप देखेंगे इंफ्रसक्टर से लेकर के वेलफियर महिलाओं के लिए युवाओं के लिए खिला मोजी ची के नितरत में पहुचाया है कि हम दुरिया के सबसे कॉन्फिडेंट देश बन गए है आर्थिक विवास्ता के मामले में भी अंतरिम बजट में मध्यम वर्ग के लिए आवास योजना लाए जाने का निड़ने एक क्रांतिकारी कदम है अगले पांच साल में प्रधान मंतरी आवास योजना ग्रामीन के तहट लगवर दो करोल घरों घर बनाने का निड़ने लिया गया है अगले पांच साल में अब हमारी सरकार तीन करोर से अधिक लगवती दीदी बनाने का सुने जित लक्ष रख करके चलिए MSME सेक्टर को ग्लोबल बनाने के लिए सरकार में जो निड़ने लिया है वो आप निर्भर भारत के लक्ष के को साकार करने में मदद देगा